हेलो फ्रेंड्स गूड मार्निंग चलिए आज रिपोर्ट करते हैं हम जो मेरी गॉल्ड का पौदा लगाये थे बीज लगाये थे तो तुटा पुटा गमला था उसमें हम लगाये थे तो ये देखें ये निकल आया है लेकिन हम इसमें ज्यादा डाले थे और कम ही पौदा निकला है हम इसको रिपोर्ट करेंगे इसे निकालते हैं इसमें दो पत्ते हो गये हैं उस पौदे को हम बाहर निकालेंगे किसी एक डिस्पोजल में लगाएंगे उसे वीडियो पर कंटिनुई बने रही है ये देखिए इसको रिपोर्ट करने के लिए अभी पौदा छोटा है तो हम ये डिस्पोजल लिए है हमारे पास चार पीस है ये डिस्पोजल चारों में हम पौदे को डालेंगे और जब पौदा बड़ा हो जाएगा फोड़ा बड़ा हो जाएगा तो फिर इससे निकाल कर जमीन पे लगा देंगे ये चारों में हम इस पौदे को यहां रिपोर्ट करेंगे इसके लिए सबसे पहले हम दिस्पोजल में मट्टी भर लेते हैं और गोबर खाद भी डालेंगे गोबर खाद डालना बहुत जरूरी होता है और इसको इस तरह से मिक्स कर देंगे थोड़ा इसको निकालने के लिए ये लक्री है ना ये लक्री का मदद लेंगे तो इसको नीचे से ये देखें ये भी बहुत ही छोटा है और हम इसको इसी के साथ यहां सिफ्ट कर देंगे और इसमें कुछ मिट्टी डालेंगे दूसरे पौदे को भी इसी तरह से निकालेंगे हम ये देखें पौदे को सिफ्ट करते समय ध्यान रखना चाहिए हमें क्यों से बहुत नीचे से उठाना चाहिए उसका जड़ के साथ में जो मिट्टी है वो भी आ जाए देखें यहां पे दो है तो समिट्टी ले ले लेते हैं यहां से गोबर खाद में इसको हम लगाये थे इसे भी हम गोबर खाद में ही लगाये थे इसलिए ये एक साथ दिन के अंदर बाहर निकला है तो हम चार पाउदे को ही सिफ्ट कर पाए बाकी को छोड़ दियें उसी में वीडियो कैसा लगा? कमेंट में जरूर बताना और एक लाइक जरूर करना आपका एक लाइक हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ाता है फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में सब तक के लिए बाई